हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के साथ kadak chai की recipe शेयर करने जा रही हूँ। तो इस चाय को मैंने बहुत ही सिंपल वे में बनाया है, बट कुछ ट्रिक्स और टिप्स को मैंने फॉलो किया है जो मैं आपको इस वीडियो में बताने जा रही हूँ। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर मैं एक कप चाय बनाने जा रही हूँ, इसलिए एक कप ही पानी मैं पैन में ले रही हूँ और बस इस पानी को खौला लेना है अच्छी तरीके से। इसके बाद मैं एक इंच के करीब अदरक का टुकड़ा ले रही हूँ और उसे मैं अच्छी तरीके से कूट लूँगी। बस इसी में ध्यान देने वाली बात है कि अदरक को बहुत अच्छे से कूट लेना है, क्योंकि कोई कोई अदरक को बस थोड़ी सी कुचल के और चाय में डाल देते हैं और उसका अर्क नहीं आ पाता। इसलिए अदरक को बहुत अच्छे से कूटना है, उसका जूस निकाल लेना है कूट कूट कर। और इसके बाद जैसे ही पानी खौलने लगेगा तो इस अदरक के पेस्ट को उस पानी में डाल देना है। और दूसरा टिप्स ये है कि चाय के जितने भी इंग्रेडिएंट हमें चाय में डालने हैं वो सब उबलते हुए पानी में ही डालना है, ठंडे पानी में बिल्कुल भी नहीं डालना है। क्योंकि जैसे ही हम उबलते हुए पानी में ये सारी चीज़ें डालते हैं तो उसका रस बहुत अच्छे से चाय में आ जाता है। अदरक डालने के बाद मैं यहाँ एक चम्मच के करीब चाय पत्ती डाल दी हूँ, शक्कर डाल दी हूँ टेस्ट के अकॉर्डिंग। इसके बाद मैं एक चुटकी हल्दी डाल रही हूँ और दो चुटकी के करीब मैं इलायची पाउडर डाल दूँगी। हल्दी मैंने इसलिए डाला है क्योंकि अभी विंटर का सीज़न चल रहा है, तो हल्दी से अपना गला, जुकाम ये सारी चीज़ें बहुत सही हो जाती हैं। और इसके बाद ये सारी चीज़ें बहुत अच्छे से उबल गई थी। इसके बाद मैंने दूध डाल दिया है। तो ये देखिए अब चाय अच्छे से खौलने लगी है। तो इसे ऐसे ही दो तीन बार करके हिलाते रहना है चाय को। दूध डालने के बाद चाय को पाँच मिनट तक आप इसी तरीके से पकने दीजिए और बीच-बीच में हिलाते रहिए। चाय का टेस्ट इतना शानदार हो जाएगा कि आप इस तरीके का चाय एक बार बना के ज़रूर पीजिएगा और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको ये चाय कैसी लगी है। इस चाय को बनाने के लिए बहुत ज़्यादा कोई ताम-झाम की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है, बस सिंपल वे में ही इस चाय को बनाना है और बनाकर इसको पीना है। तो ये देखिए मेरी चाय पक चुकी है, अब मैं इसे छान ले रही हूँ और ये भाप जो है कैमरे में आ गया है तो इस वजह से धुंधला दिखाई दे रहा है। और ऐसे छन्नी को थोड़ा सा टेढ़ा भी कर लीजिए क्योंकि जो भी इसमें चाय बची हुई है वो सब कुछ आपके कप में आ जाए, कुछ भी चीज़ें वेस्ट ना होने पाए। तो ये देखिए चाय बहुत ही अच्छी दिख भी रही है और टेस्ट भी इसका बहुत ही शानदार है। तो इस तरीके की चाय बनाकर आप ज़रूर पीजिए और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।